तो अब हम एक जो आज एक important topic पे चलने वाले हैं, वो है relationships, कितने लोग अपने relationships से परिशान हैं, खुश हैं, कौन-कौन से relationships अप irritate होते हैं, angry होते हैं, तो relationships की बाते हैं, क्योंकि relationships पूरा जीवन क्या है, relationships, आप पहले बच्चे होते हैं, माता पिता के साथ एक relationship होता है, फिर आप बड़े होते हैं, दोस्त, रिश्टदार होते हैं, आपके शादी होती है, बच्चे, तो सब लोग आसपास पूरा हम चुकि इंसान समाजिक प्रा relationship में, कोई issue नहीं होती है, आपको, कोई problem नहीं होती है, किसी से भी, किसी से भी नहीं होती है, होती है, होती है, होती है, होती है, तो आपके हाथ होने के लिए na relationship में problem है, नहीं मैं, नहीं होती है, मेरे तो किसी के साथ, किसी के साथ नहीं है, आपको, आपको लोग साथ गु कभी कोई कुछ बोलेगा तो मैं समझती हूँ चलो उसको अभी ऐसा लगता है बाद में उसको होगा ऐसा फिल के साइद उसने गलत किया है ठीक होने दो चल ले जादतर लोगों को कुछ ना कुछ जादतर human beings जादतर क्या 100% human beings को वहां पर शायद आपको मतलब awareness में नहीं होगा कि हमें क्याइबर क्या होता है कि यह आप साइड के लिए होता है कुछ time के लिए थोड़े time के लिए ऐसा होता है फिर वापने नॉमल हो जाता है ता के लाज जी आप कुछ कहना चाहते है अन्म्यूट कर लीजिए अपने आपक मेरा अपना experience यह है कि सारा relationship जो है यह faith होना चाहिए हमें इससे भी हमारी relationship है घर में बच्चों से बच्चों पर faith रखना है वाइप से है उसमें faith रखना है बिलकुल सबसे बड़ी चीज है faith अर नंबर दो पर फिर आजाता है कि आप सम्ता का भाव रखिये मुल रखिये मुल रखिये इस मेंटर को सुल्जाने की भी कोशिश करें यह नहीं कि वो क्रोध बनाई रहे तो आपको क्रोध आ गया या वाइफ ने मतलब पुछ ऐसा काम कर दिया जो आपको क्रोध आ गया घ्लाज जी अपनी प्रैक्टिकल लाइफ से शेयर करेह तो लोग को जादा समझ में आएगा एक तरह से रेक्ट्र प्रैक्टिस वो शेयर कर लेगिए यह आपको गुस्ञा ाया अप कोहां पर क्रोधित हुए, फिर आपने अपने क्रोध को शान्त करा और वाई पिर रिलेशनिशिप अच्छा, वो तो इस तरह से शेयर करेंगे, तो लोग कुझाना आप प्राक्टिकल ही न दिखाई देगा। प्राक्टिकल ही न दिखाई प्राक्टिकल ही न देगा। प्राक्टिकल ही न देगा। लाइफ की प्राव्ब्रम्स और वहाँ पे बिमारियां हम आकर्शित करते हैं। जब हमारे अंदर रिजेंटमेंट, रिजेंटमेंट समझते हो बहुत जादा खुंदक जिसे कहते हैं। अंदर से कि उसने मेरे साथ ऐसा करा, मेरे सास बुरा करा, मेरे सास बहुत बुरी है। या मेरे पती बहुत बुरा है उसने बहुत मारा। और यह इन थौर्ट्स में आप लगाता रहते हैं। रिजेंटमेंट में अंदर उबलते रहते हैं लुए तो रिजेंटमेंट जो हर बिमारी underiblification, इर कि ऊरण वह idag है तो रिजेंटमेंट कैंसल रूप ले लेतया आपको बता है कि resentment creates cancer हम लोग अंजाने में बहुत ज्यादा क्रोध है या अंदर से बढ़ बढ़ाते रहते हैं मतब उसको बोल नहीं पाए जैसे बहु है शादी करके नहीं पे घर गई तो सास को या उन लोग के आगे क्योंकि वो अकेली होती है डरती है तो बोल नहीं पाती और अपने अंदर resentment हो रही है कि सास बहुती है खाना बना या यह कर वो कर या बहुत सरे गैस्ट आ गए तो बहु के अंदर एक resentment आने लगती है मताँ एक्जाम्पल दे रही हो वो resentment आपको अपने parents से भी आ सकती है कि भी father बहुत dominate करते थे बार-बार कुछ कुछ बोलते थे दो वो क्योंकि एजिए चाइड आप जो है आपको सुनना पड़ता है बड़ों की बात और यही ऐज़े बहु बहुत सुनना पड़ता है या एजय संत सुनना पड़ता है एजय संत के बहुत बेटों को भी parents बहुत डॉमिनेट करते हैं बत्ता उन्हें लगता है तो इट कें ग्रों इंटू कैंसर का एक बहुत बड़ा कारण जो है वह रिजेंटमेंट एंगर होता है अंदर अंदर जैसे कई सिस्ट्र ले लॉइं लॉइं जैसे नद भावी हैं तो उनको लगता है मेरी सास ने ननत ने बहुत जादा मेरे को डॉमिनिट करा जिंदगी भ चल रहा है बढ़ कि अंदर अंदर यह थोट्ञिंट की चल रही है और यह थोट्स हमें पता हुप्ट हम ढुटी वोड़ी व एक बते जा वह तो उद्क्य हो है । तो कहीं न कहीं एंगर का कारण बन जाता है तो आप लोग सब होमवर्क करोगे अपनी हां जी समीता जी मेरा सिस्टर ही लोके साथ बिगड़ गया था रिलेशन मतलब वो बहुत गुस्से वाली है वो और उनके अस्बन अजी बहुत गुस्से वाले हैं आपकी सिस्तर ही और शिस्तर ही लो जाओ तो में जो पूर्ड़ की बाहिए कि अधिक कि अब मेरे से मतलब गया जनम में कोई भूल हो गई है करमास तो मैं माफ कर देती तो उनका सामने से फोन आया छे साल पर फोल्ट नहीं था लेकिन मुझे बिगड़ना नहीं था किसी के साथ तो छे साल बाद क्या हुआ उनका सामने से फोन आया है भूलाने के लिए फिर भी तुरंट गये तुरंट गये रिलेशंशिप ठीक हो गया आपकी फोर्गिवनेस करने से हां मैं रोज एक ही टाइम पर करते हैं या वेरी गुड और कोई कुछ शेयर करना चाहते हैं लिखना है कि कौन-कौन से रेलेशंशिप है इसमें आप गुसना है तो यह अथेंटिक ह होना पड़ेगा इसके लिए ना आपको अपने आपसे सच बोलना पड़ेगा यह कहने से नहीं मैं तो सबको माफ कर देती हूं मैं तो मन में रखती नहीं यह जूट है हम सब human beings हैं इंसान है तो हम सब के अंदर कुछ ना कुछ किसी ना किसी के लिए गुसा या कुछ ना हम सब human beings हैं तो गुसा आता ही है और हम लोग के अंदर है सब conscious mind में कुछ इश्वर ने दिया है ना यह हमें गुण गुण जो भी कहिए इसलिए दिया है कि कोई आपको suppress ना कर सके कोई जानवर को आप मारते हो तो जानवर भी चिलाता है ना वह अपना को प्रोटेट करेग किस कौन सा relationship है husband है wife है mother-in-law है mother भी हो सकती है father भी हो सकता है अम यह पस एक लड़की का phone है वो उसकी mother जो है mentally ill थी और father जो है उन्होंने डिवोर्स कर दिया था उस mother को वो के लिए उसकी नानी ने पाला है she was very sick उसके doctor उने सब कुछ उसके test कर दिये कोई बिमारी नहीं आ थ थी और उसको खुछ समझ में भी आरता है यह emotional problems हैं उसकी और उसके हाथ पॉमें दर्द और 22 साल की उमर में क्योंकि उसको था कि कोई मुझे प्यार ही नहीं करता और अंदर बहुत anger था father के लिए कि उन्होंने छोड़ दिया मुझे दूसरी शादी कर ली उन्होंने तो अं उनका प्यार कैसे मिले तो रोज पापा को फोन करती है कि बैया आप आओ मुझे देखो मैं केली हूं मैं बिमार हूं तुम आते क्यों नहीं और फादर को जॉब करते हैं वो नहीं आ सकते हैं तो यहां पे आजा और हम तरी देख बाल कर लेंगे बट वो फुल अफ एंगर है फुल ऑफ eten-गर नॉट रेडी तो फोगिव क्योंकि उसके मन में भरा हुआ है कि मअबाप ने मतंद मेको अच्छे मापप नहीं मिले मेरत को जबकि उसको नानी प्यार मिला थों csop récup कर हां कि नाटी से प्यार मिला था उसका focus कि fadah ते प्यार दे दिया फार ने अम aunhi क और इतनी बिमार थी, कि वो चल फिर नहीं पा रही है, at the age of 22. तो बिमारियां हमारे शरीर में मैनिफेस्ट करती हैं. तो उनको निकाल देने के लिए हमें देखना जरूरी है, कि कौन से रिलेशन्शिप से हम अपसेट हैं, कौन से रिलेशन्शिप से हम परेशान हैं, कौन से रिलेशन्शिप जो है, हमें लगता है कि वो तंग कर रहा है, यह व्यक्ति हमें तंग कर रहा है, अभी मेरी कल पाइश ऑर ही आफ के मन में किसके रिए एंगर रिजन्पandon drafting ने मावा है कि काश ऐसा हो जाता है मेरे जीवन में मेरे काश मेने प्रॉपर्टी ले ली होती हुथ 50 साल पहले तो आज वो करोरो तो लोग किया एक काश मैंने प्रॉपर्टी घरी डी जो आाघ इतनी बड़ी होती कि प्लिख मेरे तो आज बहुत होता है पृत भी इडिशी तो यह तो past है, ना, तो जो regret है उनको भी लिखो कि भी, बहुत चीज, कही चीज होते हैं, बहुत ज़्यादा regret में भरे हुए हैं तो वो regret के पीछे खुद के प्रतिक्रोध है, कही बढ꺼 खुद के प्रतिक्रोध है, मैं बेफ़कुप थी, मैंने यह नहीं करा, मैंने वू hiçbir कर तो वो list बनाऊ कि आपको किसे गुसा है, किसे regret है, और अपने से सर्च बोलने से काम चलेगा यह नहीं कि मैं तो किसी से गुसा ही नहीं करती, मैं तो देवी हूँ या देवता हूँ, ऐसा नहीं होता न, हम इंसान है तु सब ने लिख लिए अपने रिलेशनिशिप्स के बारे में और आप उनसे क्या क्या शिकायते हैं, वो सब लिखिए अपने आप से भी लिख सकते हैं, अपने आप से भी हमारा एक रिलेशनिशिप होता है, अपने आप से क्या के नराज गी है, किसको अपने आप से नराज गी है अपने आप से भी गुसा, धरमें जी आपको क्या गुसा है अपने आप से जाहां मुझे अच्छा पर्फरम करना चैजी होता है, वहां मैं करना ही काता हूँ. ठीक है. मै कोई काम नहीं होता है, मेरी ज़रुरत नहीं होता है, वहां पर मेра uma performance level number 1 होता है. लेकिन जाहां मुझे actual perform करना चीजी होता है, जहां मुझे सब खड़ा करते हैं, कि तुझे यह आजा करने हैं, वहां मैं फैल हो जाता हूँ ठीक है, कल बात करेंगे इसको तो मेरे कुछ जब अपने फादर से गुसा था ना, तो खुछ से भी बहुत गुसा थी मैं मैं को खुद पर था कि मैं परफॉर्म नहीं करनी हूँ लाइफ में, और I'm a failure in life तो मैंने अपने आपको ऐसे failure माना था क्योंकि मेरे फादर के expectations ही थी IS officer बने और मैं वो fulfilled क्योंकि मैं को मैं साइंस ले लिया, वो मुझे अच्छा नहीं लगता था तो उनको भी ब्लेम करती थी कि उन्होंने जबरदस्ती साइंस दिला दी और खुद को भी ब्लेम करती थी कि मैंने क्यों ली तो I was in a bad shape मतलब जब मैं 16-17 साल की थी उस समय I was into major depression और मैं बिल्कुल लिधार्जिक हो के पड़ी रहती थी मतलब 17 साल का बच्चा जो energetic होना जाए वो depression में था और आज मैं 53 साल की हो और मैं फुल अफ एनर्जी चार बजे साड़े चार बजे उड़ जाती हूँ पूरा अराम से नौ साड़े नौ बजे तक फुल अफ एनर्जी सोती हूँ तो इंगर भी इमोशन है प्यार भी इमोशन है तो इमोशन इमोशन का मतलब है एनर्जी इमोशन तो जो भी इमोशन creator और एक्सपिलेंस करते हैं लाव हेटरेड एंगर रिजेंट्मेंट लाव कमपैशन अ ब्लिस फुलनेस हैं इसारे इमोशन से इनछावं की में फूर्जा यह हर एक उरजा है हर इमोशन में एक उरजा है किसी में नेगेटिव उरजा है किसी में पॉज़िव जर तो जब मैं नेगेटिव सोचती हूँ, अपने बार में एमोशन है कि मैं अच्छी नहीं हूँ, मैंने लाइफ में कुछ नहीं करा, तो यह एनरजी आगई, डिप्रेसिव एनरजी आगई, और मैं काम बाडी मेरी खतम हो गई, और यही उर्जा कि मैं लोगों के लिए कंट्र इनरजी आगई खतम हो गया और एमोशन आगया लव का, तो लव की जो वाइबरेशन है वो तो बहुत आई होती है, जब आप बच्छों के साथ हो तो किते लोग अनरजेटिक फील करते हैं, क्योंकि आप लाव और कंपैशन में होते हो, छोटे बच्छों के साथ यह और ज जाए, क्योंकि वहाँ पर you feel good, you feel happy, you feel loved, आपको लव का emotion आता है, बच्छे के लिए, जानवर के लिए, क्योंकि वो कितना प्यारा क्यूट है, यह है, वो है, तो आपके अंदर सभावे जो प्रेम से भरे हो बहता है, और प्रेम ही भगवान है, जीसुस क्राइस ने कहा था तो love is God, तो love is God, actually, जब आप प्रेम में होते हैं, तो वो एक vibration है, और वो highest vibration है, तो अब हम move on करेंगे, ठीक है, अब हमें forgiveness का एक meditation करना है, तो आप लोग आख बंद करेंगे, अब हम बात नहीं करेंगे, तो एंड उन लोग को forgive करेंगे, जिन से सब की पास ना, जिन लोग आप एंगर ही हैं, खुद के लिए भी, तो हम आखे बंद करके वो करेंगे, तो दो तिन गहरी सांसे लेंगे, और रिलाक्स करेंगे, रिलाक्स, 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 तो आप अपनी शरीर को रिलाक्स करेंगे, पूरे शरीर को ढीला छोड़ दें और रिलाक् दो तीन गहरी सांसे लें और रिलाक्स करें हर आने वली सांस आपको एनरजाइज कर रही है और जाने वली सांस रिलाक्स रिलाक्स कर रही है आपका मन शान्थ हो रहा है हर सांस के साथ गहरी रिलाक्सेशन और शान्ती है शान्ती आपका शेरीर और मन रिलाक्स कर रहा है रिलाक्स कर रहा है रिलाक्स कर रहा है जैसे जैसे आप मेरी अवास सुनते जा रहे हैं आप रिलाक्स करते जा रहे हैं करते जा रहे हैं शेरीर और मन शान्त हो गया है आप गहरी शान्ती में चले गए हैं इस गहरी रिलाक्सेशन में आपका मन पूरी तरहां से शान्त हो गया है, रिलाक्स हो गया है अब आप पूरी तरहां से तयार हैं to let go आप सब कुछ एंगर, रिजेंटमेंट, इरिटेशन को छोड़ने के लिए तयार है You are ready to forgive Forgiveness स्वैम के लिए होती है, शमा स्वैम के लिए है तो फील करें, वीजुलाइज करें, जो भी आपके मन में हैं, जिससे भी आप नराज हैं या गुसा हैं उसको अपने सामने वीजुलाइज करें, महसूस करें कि वो आपके सामने बैठा है आराम से, शानती से और आपको सुन रहा है और आप उसे अपने मन का जिस चीज से आप हर्ट हैं, जिस चीज से अपने तकलीफ में हैं, जिस चीज से उसने हर्ट कर आपको आप उसे बता रहे हैं और वो आपको पूरी तरह से सुन रहा है वो इस समय बिल्कुल सुनने के मोड में हैं, मन में हैं और आपको से पूरी तरह से अपने मन का गुसा, इरिटेशन, एंगर सुना रहे हैं बता रहे हैं कि किस बाद से आप हर्ट हैं, किस बाद से आप तकलीफ में हैं और वो आपको अराम से सुन रहा है, अपने अपनी पूरी व्यथा पूरा, कहानी पूरा, एंगर उससे सुना दिया हैं, बता दिया है और वो बड़े प्यार से कंपैशनेटली आपको सुन रहा है, वो इस समय बिल्कुल लविंग, कंपैशनेट मोड में हैं हर व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से प्रेम और शमा और कंपैशन ही चाहता है वो व्यक्ति भी आपसे प्रेम और कंपैशन ही चाहता है रिलाक्स, रिलाक्स, रिलाक्स अब वो आपसे जो चाहता है वो कह रहा है अपने मन की व्यथा वो आपसे सुना रहा है वो व्यक्ति आपको अपनी व्यता सुना रहा है, अपना क्रोध, अपना एंगर, अपनी इरिटेशन, अपनी रिजेंट्वेंट आपको सुना रहा है, पता रहा है और आप भी उसे प्रेम से, कंपैशन से सुन रहे हो, क्योंकि इसमें receptive mode में हो और आप love, compassion से उसकी बाते सुन रहे हो, समझ रहे हो, जान रहे हो, उसका point of view आप पूरी तरह से समझ रहे हो रिलाक्स, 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 धीरे धीरे रिलाक्स करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, आपका मन सांथ उता जा रहा है, उता जा रहा है, उता ही जा रहा है, क्योंकि आपने अपने आपको पूरा खाली कर दिया है, और दूसरे बंदे में भी आपने आपक मेरे आफों को मीज पे लखिए जैसे जैसे आप मेरी हम रहे है आप शान्ती और रिलाक्सेश्वां करें मी हैं अपका पूरा शारी रिलाइक्स है आपका मन शान्त है अब पूरी तरह से डेलाइक्स और शांत है अब आब बहुःत हल्का feel कर रहे हो अब feel करो, महसूस करो कि आप उसको एक hug कर रहे हो जिस व्यक्ति से आप कोड़ित हो उसको एक warm hug दे रहे हो visualize करो, feel करो give a warm hug एक उसको बहुत प्यार की जब्पती उसको देना है अपने loving, बहुँ व्यक्ति बहुत अच्छा फील कर रहा है आप अपनी सारी एंगर और रिजेंट्मेंट छोड़के उसे प्रेम दे रहे हो गिव दिस लव और पॉजिटिव एनरजी और आप हलके हो गए हो गए हो, शान्ट हो गए हो अब दो तीन गेहरी सांसे लो मैं एक से पांच की मेरी, पांच की जिंती पर आप थीरे थीरे आखी खोल सकते हैं एक बहार आते हुए, फिलिंग रिलाक्स्ट, फिलिंग गूद, अच्छा महसूस करते हुए, प्रेम से भरा हुआ फील करते हुए, हलका फील करते हुए कि आप बहुत फोलक फील करें निएंग बहुत रिलाक्स फील करें तो . दिरे दिरे बहार आते हुए जांट और पांच धिरे दिरे आंके खोलेंगे हाथों को छक्त करके इसकी एनर्जी को आप लगा सकते हैं झाल